बड़ी खबर च्टापुर के नौगाओं से जहां कोरो ना पॉजिटिव मरीज मिला है, तो जिले में कोरोणा की दस्तक हुई है, नौगाओं के बजरंग कालोनी में मिला है कोरोणा पॉजिटिव तो बताय जा रहा है, चार दिन पहले ही दिल्ली से लोटा था नौगाओं और इस मरीज को दिल्ली में सेंपल लिया गया था, इसका आइसलेट किया गया था संबंदित मरीज वहां से नौगाओं आया और इसके मुबाइल में मैसेज आया, पोरोना पोजेटिव रिपोर्ट आई है उसकी जो दिल्ली में चेक अप हुए था उसका और अब जैसे ही प्रसासर को जानकारी मिली है तो उसे एरिये को सील कर दिया गया है, कंटेंटमेंट एरिये में तब्दील किया गया है, उसके परिवार वालों को सेंपल लेकर होम आइसुलेट किया गया है, वहीं संबंदित ब्यक्ति को अब शातरपुर में आइसुलेशन बार्ट में रखा जाएगा, दोबारा सेंपल उसका फेजा जाएगा, तो ये बड़ी खबर है, शा कोरोना पॉजिटिव मरीज मिला है, उसके घर के चार सदस है, जने होम आइसुलेशन में रखा गया है, पोलिस प्रसासन मौके पर पहुचा, डॉक्टरों की टीम पहुची और इसके बाद उस मरीज को जहां जिलास पताल आइसुलेशन बार्ट में भरती कराया गया, वही उसके परीजनों को अब होम क्वारेंटाइन किया गया है. देखी, रिपोर्ट देखने के बाद ही पता चला, कि देहली में उसका टैस्क किया गया था, लेकिन उसको रिपोर्ट आने के पहले ही वहां से भागा है, तो ऐसी यहां से सुखता जी तो उसको हमने प्रोटोपॉल के साहिज जिलास पताल आइसुलेशन बार्ट के लिए और फैमली के जो सदस तीन सदस और है, चार सदस जोगी है, मम्मी, पापा और उसकी पतनी, और उसकी बुगा, इन लोगों के सैंपल कलेक्ट कर लिए गया है, और उनके हर को पूरा हम क्वारेंटिन कर दिये गया है, और वाकी इस एरियो को कंटेनमेंट एरिया में बदल कर दिये गया, ठीक